नमस्कार, वेलकम टू StudyIQ। मैं हूं PRASHANTDHAWAN। नाउ रिसेंटली आपने इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स देखे होंगे। ये टॉपिक देखिए ऐसा है जहां पर इंटरनेशनल मीडिया भी बहुत ही रुचि ले रहा है, क्योंकि Israel के एक फॉर्मर एम्बेसडर ने यह कह दिया कि आज के समय शायद भारत Israel का एक एहसान चुका रहा है। देखो, ग्लोबल मीडिया में एक क्वेश्चन लगातार पूछा जा रहा है, आज के समय Israel हमास की जो वॉर चल रही है, क्या उस वॉर में India वेपन्स भेज रहा है Israel को या नहीं? इसको लेकर अभी तक कोई जेन्युइन क्लैरिटी सामने आई नहीं है। और इसी बीच क्या होता है, Israel के जो फॉर्मर एम्बेसडर हैं टू India, ये एक इंटरव्यू के दौरान ये कहते हैं कि India may be returning the favour, India शायद एहसान चुका रहा है Israel को मिलिट्री सप्लाईज भेजकर। नाउ ये स्टेटमेंट कोई जर्नलिस्ट देता, कोई गुमनाम आदमी देता, it would not have mattered, मगर Israel के फॉर्मर एम्बेसडर टू India ये बात बोलते हैं तो ये मैटर करती है। और इसलिए आप देखोगे ब्रिटिश मीडिया, अमेरिकन मीडिया, सब लोगों ने इस स्टेटमेंट को कवर किया है कि क्या India एक पुराना एहसान चुका रहा है Israel का। अब देखो, इस टॉपिक पर आगे बढ़ने से पहले ना मुझे एक बात यहां पर ऐड करनी पड़ेगी। अभी तक इस बात को लेकर कोई कंक्रीट एविडेंस, कोई सॉलिड प्रूफ हमारे सामने आया नहीं है कि India Israel को वेपन्स भेज रहा है। बीच में एक केस हुआ था जब स्पेन ने एक शिप को एंट्री देने से मना कर दिया था अपने पोर्ट पर, यह कहकर कि यह शिप India से जा रही है Israel में और इस शिप में है हथियार। और सिंस स्पेन आज के समय फिलिस्तीन के फुल सपोर्ट में खड़ा हो चुका है, बहुत ज्यादा एंटी Israel स्टांस इन्होंने लिया है, तो इन लोगों ने ओपनली दुनिया के सामने यह बात डिक्लेयर कर दी कि ये जो शिप थी carrying weapons from India to Israel, इसको हमने रोका था। उसके अलावा आपको याद होगा पाकिस्तानी मीडिया ने फेक न्यूज फैलाई थी कि India मेड मिसाइल गिराया गया है गाजा में, एक यूएन का रेफ्यूजी कैंप था वहां पे मिसाइल गिराया गया है। ये फेक न्यूज थी। इस पर मैंने एक अलग से वीडियो करी थी अपलोड कि Indian missile used in Gaza, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। मगर हमको ये बात बोलनी पड़ेगी कि चाहे India के direct made missiles, made in India missiles ये गाजा में यूज नहीं हुए हैं, ये क्वेश्चन बार बार रेज किए जा रहे हैं कि क्या India और तरीके से वेपन सप्लाई कर रहा है Israel को ड्यूरिंग दिस वॉर। और आप अगर इजरायली एम्बेसडर की पूरी स्टेटमेंट देखोगे तो यू विल बी सरप्राइज, इन्होंने ऐसी बातें बोली है जो किसी ने एक्सपेक्ट की नहीं थी। बाय द वे, इनका नाम है डैनियल कार्मोन। जो लोग करंट अफेयर्स को लंबे समय से फॉलो कर रहे हैं उनको याद आ गया होगा ये नाम। 2014 से लेकर 2018 तक ये थे इजरायली एम्बेसडर टू India. और इन्होंने रिसेंटली एक इंटरव्यू के दौरान ये कहा कि इंडियंस कई बार ये बात मेंशन करते हैं कि Israel India के साथ खड़ा रहा था KARGIL War के दौरान, और बात भी सही है। देखो अगेन यहाँ पे उन इंडियंस की बात की जा रही है जिन्हें पता है KARGIL War क्या थी, जिन्हें पता है Israel का रोल क्या था। तो यहाँ पे एम्बेसडर साहब कह रहे हैं कि कई बार इनको इंडियंस मिलते हैं और ओपनली इनको थैंक यू कहते हैं कि जब पाकिस्तान ने KARGIL War करी थी आप हमारे साथ खड़े हुए थे। और आगे इन्होंने ये भी ऐड किया है, Indians don't forget this, Indians भूलते नहीं हैं और हो सकता है कि आज के समय KARGIL War में जो हमने उनके लिए किया था उसका ही एहसान चुका रहे हो। वैसे इंटरेस्टिंग कोरिलेशन आपको बताता हूं, जिस तरीके से यूएसए ने प्रॉब्लम्स क्रिएट करी थी India के लिए KARGIL War में, यूएसए आज भी Israel के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है। एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं, नेतन्याहू ने रिसेंटली ये बात खुल के कही है कि जब Israel को हथियारों की आवश्यकता है, यूएसए ने हथियार भेजने बंद कर दिए हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे Netanyahu slams US for withholding weapons to Israel. हालांकि यूएसए ने अपनी तरफ से यह कहा कि यूएस ऐसा नहीं है कि वेपन्स भेज नहीं रहा, मगर फास्ट ट्रैकिंग कम कर दी है, बहुत ही धीरे धीरे हथियार भेजे जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि Israel ने रफा पर वो किया है जो यूएसए ने करने से मना किया था। उसके अलावा आप अगर देखो तो इंटरनेशनल स्टेज पर यूएसए ने कड़ी निंदा करी है Israel की। अभी रिसेंटली एक केस सामने आया जब गाजा में इजरायली सोल्जर्स पे लगातार पथराव हो रहा था, तो इजरायली सोल्जर्स ने क्या किया, एक पैलेस्टीनियन, एक वुंडेड पैलेस्टीनियन लिया और उसको जीप से बांध दिया और फिर ये आगे गए। इससे हुआ क्या कि आसपास के लोगों ने पथराव करना बंद कर दिया और ऑब्वियसली यूएसए ने इसकी कड़ी निंदा करी है और ये कहा है this is absolutely unacceptable. Now ये तो मैंने आपको बताया है Israel के साथ क्या हो रहा है, बट, बट फिर भी मैं कहूंगा यूएस आज भी Israel की काफी सहायता कर रहा है। KARGIL War के टाइम में देखिए यूएसए ने India के लिए लेजिटिमेटली प्रॉब्लम्स खड़ी कर दी थी। India को जीपीएस का डेटा चाहिए था यूएसए से KARGIL War के दौरान, ताकि हम समझ पाएं कि टेरेन क्या है कारगिल की, पाकिस्तानी सोल्जर्स कहाँ पे हैं, हमें कुछ इंफॉर्मेशन मिल पाए। यूएसए ने मना कर दिया। उसी वजह से बाद में हमें कई मिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करने पड़े और खुद का एक नेविगेशन सिस्टम नाविक ये बनाना पड़ा ताकि कल को कारगिल जैसी वॉर फिर से होती है तो हमें यूएसए पे डिपेंडेंट ना रहना पड़े। उसके अलावा आप अगर जानना चाहते हैं कि यूएसए ने किस तरीके से India की हेल्प करी थी तो एक बहुत अच्छी किताब है ऑक्सफोर्ड पब्लिकेशन की, the evolution of India's Israel policy. Starting में थोड़ी बोरिंग सी है बट आगे जाकर बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स यहाँ पे पता लगते हैं इस किताब में। निकोलस ब्लारेल की किताब है और इस किताब में यह बात लिखी हुई है कि Israel ने KARGIL War के दौरान India को मॉर्टार, एम्यूनेशन, वेरियस चीजें भेजी और ये एक ऐसा टाइम था जब बहुत ही कम देश India की हेल्प करने को तैयार थे, क्योंकि यूएसए ने कैटेगोरिकली ये कहा था यूरोपियन कंट्रीज और फ्रेंडली कंट्रीज को कि India को हथियार आपको नहीं भेजने, और भेजने भी हैं तो बहुत ही स्लोली भेजिए, डिले कर दो इनको, कई महीने डिले कर दो ताकि KARGIL War हो जाए और वॉर के बाद Israel को वेपन्स मिले। ये जो ऑर्डर था यूएसए का, Israel ने फॉलो करने से मना कर दिया। इस किताब में आप पढ़ोगे साफ साफ बात लिखी है कि Israel however delivered the order quickly. USA के कहने से बिल्कुल ऑपोजिट गया Israel. जो ऑर्डर इनको आप कह लीजिए कुछ हफ्तों में डिलीवर करना था, कुछ ही दिनों में इन्होंने डिलीवर किया। और उसके अलावा India को देखिए KARGIL War में चाहिए थे लेजर गाइडेड मिसाइल, जो हम मिराज 2000 फाइटर जेट से यूज करते पाकिस्तानी सोल्जर्स को टारगेट करने के लिए जो पहाड़ियों में थे। तो जो ये लेजर गाइडेड मिसाइल हैं ये भी इमीडिएटली फास्ट ट्रैक बेसिस पर Israel ने भेजे थे India को। तो ये जो रोल था Israel का, ये कई इंडियंस जो जेन्युइनली जानते हैं KARGIL War के बारे में, पाकिस्तान India के साथ क्या किया था और Israel ने कैसे India की हेल्प करी थी, ये बात कई इंडियंस भूले नहीं है। और इसी बात को लेकर एम्बेसडर कह रहे हैं कि हो सकता है कि India आज के समय जो एक पुराना एहसान है Israel का India पर, वो चुका रहा हो। ना मुझको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा कि ये सब क्लेम्स हैं former Israeli ambassador to India के। एक्चुअली में क्या India वेपन्स भेज रहा है Israel को या नहीं, इसको लेकर कोई प्रॉपर क्लैरिटी अभी भी है नहीं। मैं हमेशा कहूंगा जब तक गवर्नमेंट खुद अपनी तरफ से कंफर्म ना कर दे, हम हंड्रेड परसेंट कह नहीं सकते कि कुछ हुआ है। तो अभी देखना होगा आने वाले समय में कि इसको लेकर क्या क्लैरिटी आती है। आई थिंक कुछ टाइम लगेगा इसमें, कुछ महीने लग सकते हैं, बट इवेंचुअली हमको पता लगेगा कि India का रोल यहाँ पर क्या था। सो अभी इस पर बहुत सी अपडेट्स आएंगी, मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियोस लाता रहूंगा। और फाइनली यहाँ पे आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन, फायर ड्रैगन 480 ये आजकल बहुत न्यूज में है ये मिसाइल। आपको बताना है कि फायर ड्रैगन 480 एक टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल जो बहुत न्यूज में है, ये किस कंट्री का है? इस पर बहुत आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं, गूगल करोगे आपको तो you will get a lot of information. बताइए किस कंट्री का ये weapon, China, Japan, North Korea या साउथ कोरिया? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। एक बहुत ही फेमस कहावत है इंग्लिश लैंग्वेज में, you don't have to be great to start but you have to start to be great. अगर महान बनना है, सक्सेसफुल बनना है, शुरुआत आपको करनी होगी और StudyIQ आपको मौका दे रहा है एक फ्रेश बिगिनिंग करने का। StudyIQ का न्यू सीजन बैच वन ये 26 जून 2024 से स्टार्ट हो जाएगा। ये एक कंप्लीटली न्यू बैच है। न्यू बैच का मतलब सिंपली ये है कि आप चैप्टर वन से फ्रॉम द बिगिनिंग अपनी यूपीएससी जर्नी की शुरुआत करोगे विद StudyIQ। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस वीडियो की कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेंगे ये लिंक। StudyIQ के batches English, pure Hindi, pure English हर लैंग्वेज में अवेलेबल हैं। तो अगर आपको इंग्लिश बैच परचेज करना है जो बहुत पॉपुलर है, सिंपली इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज और यहाँ पे आप P2I batch StudyIQ का बाय कर सकते हैं, न्यू सीजन बैच वन। इस कोर्स में प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों पोर्शंस में StudyIQ आपकी हेल्प करेगा। आपको मिलती है live classes, one to one mentorship, books जो डिलीवर की जाएगी एट योर एड्रेस, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज भी एंड कैप मॉड्यूल्स। और जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, obviously never pay this price. जो यहाँ पे एक्स्ट्रा यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे कोड, ये भी मत डाल देना, ये आप डालोगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। To get the maximum discount possible use the code P D ten और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। बेसिकली आप हर महीने के सिर्फ हज़ार रुपये पे कर रहे होंगे और आप घर बैठ के या फिर कहीं भी यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं with StudyIQ's new season course. तो एक मौका है आपके पास शुरुआत करने का। Use the code P D ten and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.